हेलो स्टूडेंट्स लेसन नमर वान यूनिट्स एंड मेजरमेंड के ये पार्ट नमर वन में आज हम देखने वाले हैं यूनिट, सिस्टिम ओफ यूनिट्स एंड फंडामेंटल कॉंटिटीज एंड यूनिट्स को कि आज हम देखने वाले हैं यूडिट एने क्या पहले तो इन और डेली लाइफ वी नीड टू मेजर ए नंबर ओफ कॉंटिटीज अब आप जैसे सब्जी मार्केट जाते हो वहाँ पर आप कोई भी सब्जी लेते हो तो आप बोलते हो कि मुझे ये सब्जी इतने हाफ केजी चाहिए या वन केजी चाहिए यानि हर दम आप कोई भी कॉंटिटी यानि कोई भी सब्जी ले रहे हो तो आप उसके कॉंटिटी को मेजर कर रहे हो ठीक है और इन और डेली लाइफ वी अलसो मेजर दा साइज ओफ ऑब्जेक्ट वॉल्यूम ओफ लिक्विड जैसे हम दू वेट्स ओफ बॉडी को भी मेजर करते हैं या तेंपरेचर आज का टेंपरेचर 25 डिग्री से यह यह लेंथ है क्लोग की लेंथ है 5 मीटर यह हर दम यह हम मेजर्मेंट करते हैं मेजर्मेंट करते समय उसमें एक स्टैंडर्ड मेजरिंग यूनिट इन वाल रहता है ठीक है और यह यूनिट कैसा है इडिज यूनिवर्सली या इंटरनेशनली एकसेप्टेड वह यूनिट कैसा है इंटरनेशनली एकसेप्टेड यूनिट हम वहां पर यूज कर रहे हैं जैसे हम बोल रहे है कि वन केजी एपल दो तो वहां पर केजी याने किलोग्राम यह कर देखना है तो वन केजी आप जहां पर बोल रहा है तो यह kg याने किलोग्राम यह क्या है तो यह है यूनिट ठीक है और जैसे हम लैब में एक्सिंपर्रीमेंट करते हैं तो लेंट करते समय भी हम बहुत सारे कॉन्टिटी इसको मेजर करते हैं जैसे वेलोसिती है acceleration है displacement है time को major करते है तो यह जो major करते सामय उनको उनके लिए एक standard में उसको major करते है it is known as unit ठीक है तो unit याने क्या है आप यहां पर आपको दिखाई दे रहा है first line कि the standard major the standard major of any quantity is called unit ठीक है तो जो major कर रहे है कोई भी quantity को उसको क्या बोलते वह standard major है which is accepted internationally universally it is known as unit ठीक है तो unit की definition क्या है फिर the standard major of any quantity is called as unit ठीक है तो different quantities के different units रहते है जैसे हम अभी हमने अभी देखा कि length है length का unit कितना length का unit क्या है length का unit है meter और symbol है m time का unit क्या है time का unit है second और symbol है s यहां पर आपको दिखाई दे रहा है mass का unit है kg kg और symbol है kg वैसे velocity का भी unit है velocity का unit है meter per second ठीक है तो हरे हर बार हम कोई भी physical quantity major कर रहे है और उसके साथ में एक standard major use कर रहे है that is known as unit ठीक है फिर clear हो गया unit यानि क्या है तो तो अब आपको unit means क्या है कि एक कोई भी value along with the some standard major उसके साथ एक value रहेगी यह सब्सक्राइब को हम बोल रहे है कि 1 kg एपल दो तो 1 kg यहां पर हमको भी दिखाई दे रही है और unit भी दिखाई दे रहा है ठीक है तो unit is major along with some value ठीक है यहां तक समझ में आया आपको अब हम देखेंगे यह unit के क्या क्या system है that is we see now the system of units system of units को देखने वाले है तो पहले जो system of units थी mainly there are four system of units आपको दिखाई दे रहे है पर पहले के जमाने में only first three systems namely जो पहले तीन system है cgs sorry cgs system mks system and fps system generally use किये जाते थे ठीक है तेन उसके बाद में इन यह जो si system है four number वाली ठीक है तो यह system जो है वो in 1971 में यह system जब एक conference हुई थी 14th international conference हुई थी international international general conference हुई थी general conference general conference हुई थी उसमें यह जो units है किसकी conference हुई थी तो wets and major department जो है wets and major department ठीक है इसकी 14th conference हुई थी थी तो यह conference में in 1971 में यह जो new system derived हो गई है this system is known as si system और si ka long form है system international तो it is known as this si system is known as international international system international system of units थीक है समझ में आया फिर there are four system of units first one is known as cgs system second one is known as mks system third one is known as fps system and fourth one is known as si system ठीक है तो अब पहली जो cgs system है उसका long form हम देखने वाले है it is known as c stands for centimeter g stands for gram and s stands for second system okay mk system है second वाली system तो m stands for meter k stands for kilogram and s stands for second system then है fps system f stands for foot p stands for pound and s stands for second system है और si stands for system international ठीक है si means क्या है system international ओके यहां तक समझ में आया आपको अब हम देखने वाले है जो quantities है they are divided into two groups जो physical quantities है वो दो groups में डिवाइड किया है physical quantities which are used to major physical quantities जो है तो इसको two groups में डिवाइड किया है first one is known as fundamental quantities पहले पहला group है उसको बुलेंगे fundamental quantities ठीक है first type है type भी बूल सकते हो fundamental quantities और second one is known as derived quantities derived quantities अब यह fundamental quantities जो है उनको major करने के लिए जो units लगते है that units are known as fundamental units the units which are used to measure the fundamental quantities are known as fundamental units और जो units derived quantities को measure करने के लिए लगते है that units are known as derived units उसको बुलेंगे derived units तो fundamental quantities को पहले हम देखते है तो देखो there are seven fundamental quantities ठीक है seven fundamental quantities है और fundamental quantity यहने क्या है अब इसको हम detail में देखेंगे ऐसी physical quantity है fundamental quantity को लिखती हूँ मैं यहाँ पर fundamental quantity fundamental quantity यानि ऐसी quantity है which does not depend वो depend नहीं रहती है does not depend on any other quantity कोई भी quantity पे depend नहीं रहती है any other quantity किस के लिए depend नहीं रहती है तो for their measurement यह ऊंके measurement के लिए वो depend नहीं रहती है ऐसे fundamental구요 क्या बोलते है for their measurement लिखती हूँ पैसे quantity को बोलते है fundamental quantity ठीक है fundamental quantity यह आनि क्या है फिर fundamental quantity is a quantity which कौन्डा मनल कंथिसे कॉंदेटीनगा क्या नांटीटनेटी जैसे अब दीरार से फंडामेंटल कंथी जैसे अब दीरार सेवें फंडामेंडल कंदा मैं मैं यहां पें लिखती हूंसे seven fundamental quantities a first one is known as length second one is known as mass second one is known as mass third one is known as time fourth one is known as temperature fifth one is known as electric current electric current then sixth one is known as luminous intensity luminous intensity intensity and seventh valley hair last amount of substance these are known as fundamental quantities इनको क्या कहते है fundamental quantities ठीक है तो यहां पर हमको fundamental quantity की definition दिखाई दे रही है चलो पढ़ते हैं इसको the physical quantities which do not depend जो depend नहीं है यह very much important word है with the physical quantities which do not depend on any other quantity for their measurement उनको measure करने के लिए वो दूसरे के उपर depend नहीं है ठीक है are known as fundamental quantities और the units used to measure fundamental quantities जो unit use करते है fundamental quantity को measure करने के लिए that units are known as fundamental units उनको क्या कहा जाता है that units are known as fundamental units ओके समझ में आया next देखते हैं कौन सी कौन से है अभी हमने देखे हैं there are seven fundamental quantities कितनी fundamental quantities है seven fundamental quantities है first one अब यहां पर आपको fundamental quantity first column में दिखाई दे रही है दें उसका SI unit दिखाई दे रहा है और उसका symbol क्या है unit का वो भी आपको दिखाई दे रहा है first quantity is known as length SI unit है meter और symbol है M second quantity है mass SI unit है kilogram symbol है kg third one is time SI unit है second symbol is S fourth one is temperature SI unit है Kelvin और symbol है capital K यहां पर K is capital ठीक है time का second जो है S जो है वो small है यह याद रखना है आपको fifth number की quantity है electric current उसका unit है ampere ampere का A चोटा है बट symbol का A it is a capital letter ठीक है A is a symbol then sixth वाली quantity जो है it is known as luminous intensity SI unit is candela and it is symbol is CD okay then seventh number वाली जो fundamental quantity है it is known as amount of substance SI unit है mole और symbol है M O L okay यहां तक समझ में आया these are seven fundamental quantities consequence है length, mass, time, temperature, electric current, luminous, intensity and amount of substance ठीक है अब यह seven fundamental quantities को measure करने के लिए यहां पर आपको units दिखाई दे रहे that units are known as fundamental units अब यह seven fundamental quantities को लेकर अब यह seven fundamental quantity है पर उसके साथ में और दो supplementary units है हम next lecture में वो दो supplementary units को भी देखेंगे और जो derived quantities जैसे मैंने अभी बताए कि there are two types of fundamental there are two types of quantities जो है fundamental and derived उसको हम detail में next lecture में देखेंगे ठीक है आज के दिन आज के लिए यहां पर रुख जाते हैं okay then bye bye have a good day thank you